अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ hyderabadi chicken dum biryani की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आज मैंने ये biryani स्टोव टॉप पर ही बनाई है। मैं आपके साथ सारे टिप्स शेयर करूँगी ताकि आपकी भी biryani परफेक्ट और टेस्टी बने। देखिए ये चावल कितना खिला खिला बना हुआ है। मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करूँगी ताकि आपकी biryani भी बहुत टेस्टी और बहुत अच्छी बने। ये chicken biryani बनाने के लिए मैंने लिया है 750 ग्राम बासमती चावल। ये धोकर भिगोकर रख लिया है मैंने और इसके लिए लिया है मैंने तकरीबन एक किलो chicken है ये, to L B to L B नौ सौ ग्राम होता है, तकरीबन एक किलो होता है। और ये टू onions लिया है मैंने। और पहले onions को बारीक कट कर लेना है और दूसरे स्टोव टॉप पर मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है, क्योंकि पानी गर्म होने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। कढ़ाई में तेल गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म हो गए तभी आप इसके अंदर जो बारीक कटी हुई onions हैं वो इसमें डाल देना। onions डालने के बाद इस तरह के बबल्स आने चाहिए, इसका मतलब आपका तेल बहुत गर्म है। अब जब हम onions फ्राई करेंगे तो ये onions बिल्कुल गोल्डन ब्राउन के होंगे। इसके बाद इसमें जो जाएगा कोतमीर पुदीना, मैंने फ्रेश गरम मसाला पीसा था, उसी जार में मैं पाँच हरी मिर्च डालकर पीस लूँगी। मैंने hyderabadi गरम मसाले की रेसिपी भी अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, आप एक बार चेक कर लेना, मैं आई लिंक में भी दे दूँगी। बीच बीच में प्याज को इस तरह चलाते रहना है ताकि एक जगह ना चिपके। अब ये गोल्डन ब्राउन होने के करीब आ गई है, इसको और थोड़ी देर पकाएंगे और ताकि और गोल्डन ब्राउन हो जाए। इस बीच एक कप दही ले लेना, उसके अंदर जो हरी मिर्ची हमने पीस कर रखी थी वो डाल देना और उसके बाद एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेना। उसके बाद ये हाफ़ टी स्पून का चमचा है, चाय का चमचा होता है ना, उससे हाफ़ टी स्पून है, उससे मैं थोड़ा सा धनिया पाउडर लिया है एक हाफ़ टी स्पून। उसके बाद ये दो टी हाफ़ टी स्पून मैंने garam masala पाउडर लिया है। उसके बाद ये दो हाफ़ टी स्पून मैंने नमक लिया है। टू हाफ़ टी स्पून मैंने काली मिर्ची का पाउडर भी लिया है। मैंने chicken को भी Marinate कर कर रखा था अदरक लहसुन नमक हल्दी मिर्ची के साथ, तो इसीलिए मैं यहाँ थोड़ा कम ले रही हूँ। अब मेरे onions पूरे गोल्डन ब्राउन के हो गए हैं तो मैं अब इसको निकाल लूँगी। मैंने onions को दो बैचेस में फ्राई किया था, पूरे एक साथ नहीं फ्राई किया था। पूरे एक साथ फ्राई करने से ये बिल्कुल सॉगी हो जाते हैं, क्रंची नहीं बनते, तो इसीलिए थोड़ा दो बैचेस में फ्राई कर लेना। इसको फ्राई कर कर निकाल लिया है। अब इस दही को अच्छे से मिक्स कर लेना, दही में सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए।
इसके बाद मैंने कढ़ाई में का पूरा तेल निकाल लिया है और टू टेबलस्पून जितना ऑयल वापस रखा है। इस चिकन को मैंने अदरक, लहसुन, नमक, हल्दी, मिर्ची और थोड़ा सा गरम मसाला लगाकर Marinate कर कर रखा है दो घंटे के लिए। Marinate कर कर रखने से चिकन में अच्छा फ्लेवर आता है। biryani के लिए थोड़ा बड़े ही चिकन के पीसेस ले लेना आप। उसके बाद इस कढ़ाई में इसका फ्लेम मीडियम फ्लेम पर रखा है मैंने। अब हम पूरे पीसेस डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। इस बीच दही को भी अच्छे से मिक्स कर लेना ताकि सब इसमें अच्छे से मिल जाए और कोतमीर पुदीना भी कट कर कर रेडी रख लेना। अब ये पानी में अच्छा बॉईल आ गया है, इसके अंदर मैं नमक डाल दूँगी। नमक थोड़ा ज़्यादा ही होना चाहिए, जब आप पानी का टेस्ट देखें तो ये पानी बिल्कुल खारा रहना। इसके बाद मैंने थोड़ा सा garam masala ऐड किया है, साबित गरम मसाला, इसमें लौंग, इलायची, शाहजीरा और दालचीनी है और ये चार हरी मिर्चें और पुदीना भी डाल दिया है। अब पानी का टेस्ट देखना, पानी बिल्कुल खारा होना चाहिए, उतना नमक डालना है हमें। अब ये चिकन भी अच्छे से हो गया है, ये पूरा चिकन अब ऑयल छोड़ दिया और अच्छे से पक गया। इस टाइम पर ये चिकन तकरीबन फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट पका है, अंदर से अभी कच्चा है ये। तो पूरा पकाएंगे तो आप फिर पूरा गल जाएगा। अब इसका फ्लेम ऑफ कर देना। अब इस गरम कढ़ाई में ही एक टेबलस्पून बटर ऐड कर देना और उसके बाद जो दही हमने मिक्स कर कर रखा था ना, वो दही हम इसमें ऐड कर देंगे। ये स्टोव ऑफ कर दिया है, लेकिन ये कढ़ाई भी गर्म है और चिकन भी गर्म है, तो इसके अंदर जब हम ये दही ऐड करेंगे तो ये गरम कढ़ाई में ही पक जाएगा। ये पूरा दही इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना। अब स्टोव बिल्कुल ऑफ है, बिल्कुल गरम कढ़ाई में मैं मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद आप इसके अंदर जो हमारी तली हुई onions है वो हम इसमें डाल देंगे। मैं पूरी onions इसमें डाल दूँगी, बस थोड़ी सी ऑनियन बचा के रखूँगी उसके चावल के ऊपर डालने के लिए। उसके बाद मैंने एक मुट्ठी कोतमीर का लिया है और एक मुट्ठी पुदीने का भी लिया है। ये भी धोकर वॉश कर कर कट कर कर मैंने रख लिया था। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना। ये हमारे चिकन की यखनी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब ये पानी में बॉईल आ रहा है। पानी में बहुत अच्छा इस तरह का बबल्स और बहुत बॉईल आना चाहिए, तभी आप इसके अंदर चावल डालना। इसके अंदर आप अपने हाथ से पूरे चावल इसके अंदर डाल देना और फ्लेम भी थोड़ा बढ़ा देना, क्योंकि चावल डालने के बाद थोड़ा टेम्परेचर कम हो जाता है। अभी आप टाइम भी देख लेना, एग्जैक्टली फाइव मिनट्स पकाना है हमें। बासमती चावल को एग्जैक्टली हाई बॉइलिंग पानी में पाँच मिनट पकाने से परफेक्ट पकते हैं। मैंने ये ट्रिक बहुत सारे चावलों के साथ आजमाई है, तो हमेशा ये चावल बिल्कुल परफेक्ट पकते हैं। इस बीच एक छन्नी भी रेडी रख लेना, नीचे एक भगोना या बर्तन कुछ रख लेना ताकि सारा पानी उसके अंदर आ जाए। एग्जैक्टली फाइव मिनट्स हो गए हैं, तो अब मैं इस चावल भी मेरे खिले गए हैं। अब इसको इस टाइम पर मैं इसको छान लूँगी।
अब एक भगोना जिसमें आपको biryani बनाना है वो रेडी रख लेना। ये चावल भी रेडी है, अखनी रेडी है और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा असली घी। असली घी है और थोड़े से onions, थोड़ा कोतमीर, पुदीना और फूड कलर, biryani का कलर है ये जो पानी में मिक्स कर कर रेडी रख लिया है। पहले सब चीज़ें रेडी रख लेना, उसके बाद biryani की असेंबल करेंगे। जिस भी पैन में आपको biryani बनाना है उसके बॉटम में एक टेबलस्पून घी डाल देना और उसको अच्छे से पूरे बॉटम में लगा देना। उसके बाद एक लेयर चावल का डाल देना, बिल्कुल हल्का सा लेयर डालना है। और चावल को बिल्कुल हल एक चमचे की मदद से या एक स्पून की मदद से इस तरह हल्के हाथ से डालना है। चावल को डंप नहीं करना है। बासमती चावल को बिल्कुल हल्के से हैंडल करना है। उसके बाद इसमें आधा chicken और आधा मसाला डाल देना। ये आधा आ गया है इसमें। अब इसके बाद हम और एक लेयर चावल की डालेंगे। चावल बिल्कुल हल्के हाथ से डालना है, बिल्कुल स्लोली डालना है। आप इतना चावल डालना ताकि आपका जो chicken और जो मसाला है वो पूरा कवर हो जाए। जब आप देखेंगे कि पूरा चावल और पूरा मसाला कवर हो गया है, उसके बाद आप फिर सेकेंड लेयर डाल देना। अब मेरा सेकेंड लेयर डालूंगी मैं, पूरा ये कवर हो गया है। इसके बाद एक टेबलस्पून मैं असली घी डालूंगी। मैंने तेल और घी नहीं डाला है, जो भी chicken में है वही है। अब मैं यहाँ पर एक एक टेबलस्पून घी डाल रही हूँ। उसके बाद थोड़ी सी onions, थोड़ा कोतमीर पुदीना डालना और ये जितना भी chicken और ग्रेवी बची हुई है पूरा इसके ऊपर डाल देना। इसमें भी हमने ज़्यादा तेल नहीं यूज़ किया था, टू टेबलस्पून ऑयल डाला था और एक टेबलस्पून घी डाला था, बटर डाला था। ज़्यादा तेल डालने से हाथों को पूरा तेल लगता है और चिपचिपी बनती है, तो chicken biryani में थोड़ा कम ही ऑयल डालना। इसके बाद जो भी चावल बचे हुए हैं सारे चावल इसके ऊपर डाल देना। biryani का चावल इसी तरह बिल्कुल हल्के हाथ से डालना और एक साथ पूरा नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा कर कर डालना। इसमें थोड़ा टाइम लगता है लेकिन बिल्कुल चावल खिला खिला बनता है। इसके बाद जो फूड कलर हमने मिक्स करके रखा था वो मैं डाल दूँगी। एक और बात, दही मेरा मेरा खट्टा था, मैंने इसीलिए नींबू नहीं डाला। अगर आपका दही खट्टा नहीं है तो इस टाइम पर नींबू का रस भी डाल देना आप। इस तरह फूड कलर पूरा डाल देना और इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा टू टेबलस्पून घी डालूंगी मैं।
और इसके बाद ये जो थोड़ी सी बची हुई onions है, कोतमीर है, पुदीना है, वो सब हम इसके ऊपर डाल देंगे। हमारा chicken भी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट पका हुआ है और हमारे चावल भी फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट पके हुए हैं, तो हमें ज़्यादा देर दम देने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद इसका ढक्कन लगाकर पहले दस मिनट हम हाई फ्लेम पर पकाएंगे। मीडियम से थोड़ा हाई फ्लेम पर रखेंगे ताकि अच्छा गर्म हो जाए और इसमें स्टीम बन जाए। फिर उसके बाद हम उसको उसके बाद बिल्कुल फ्लेम लो कर देना है, बिल्कुल नंबर वन पर कर देना है। उसके बाद नंबर वन पर आप इसको भगोने को रोटेट करते हुए और एक ट्वेंटी मिनट्स पका लीजिएगा, आपकी biryani बिल्कुल रेडी हो जाएगी। उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफिज़।